दोस्तों इस वीडियो के दोरान हम बात करेंगे about reward points, reward points के accounting किस तरह से होती है इंडेस 115, revenue recognition के चाक्टप Also, RTP May 19 में इससे related एक question था, question number 4, जिसे काफी complicated, काफी tricky question बोला जाता है वो भी हम पूरा का पूरा इस वीडियो के दोरान करेंगे discuss, ये exam में भी आया था, तो अगर ये वीडियो पसंद आता है तो like जरूर कीचेगा आने वाले दिनों में हम लोग ऐसे ही conceptual videos डालते रहेंगे इस पूरे महीने और coming days as well मैं बहुत जल्द एक पूरा का पूरा schedule भी आप लोगों के साथ share कर दूँगा जिसके अंदर मैं ये सारे के सारे videos की links भी आप लोगों को एक ही जगे provide कर दूँगा ताकि आप लोग ये सारे के सारे conceptual videos एक ही जगे पर बैठके देख सकें ठीक है एक्जाम point of view से काफी relevant रहेंगे इसलिए चैनल को subscribe जरूर कीजेगा और telegram channel है हमारा जहां पर मैं ये post करता रहूँगा बाइचांस आपका कोई video miss हो जाए तो description में telegram channel की link दीवी है वो link के अंदर में भी subscribe जरूर कर लीजेगा चले तो बात करते हैं reward points की reward points क्या होते हैं जैसे कि suppose कीजे कि आप गए central store और आप central में जाके किये shopping suppose कीजे आपने किया कुछ 10,000 रुपे की आपने shopping की central वाले बोलते हैं कि 100 रुपे के पीछे हम आपको एक point देंगे आपना future में कभी भी कभी भी आईए redeem करने के लिए हम आपको 100 point के बदले 100 रुपे वर्थ के goods दे देंगे तो future में customer को 100 रुपे की goods मिल जाएंगे पर ये 100 रुपे की goods और आज जो आपसे 10,000 रुपे की goods लेके जा रहा है दोनों मिला के उसको benefit उसके point से सोचिए कि उसको 10,100 रुपे का benefit मिल जा रहा है यानि आप देखिए कि आज आपने क्या दिया 10,000 के goods आज दे रहे है future में आप 100 रुपे की goods दे देंगे customer को तो 10,100 रुपे की goods मिल रहे है बरबर customer को तो 10,100 के goods मिल गया है पर उसने pay तो 10,000 किया तो उसने 100 रुपे कम pay किया आपको बरबर है तो यह जो 100 रुपे उसने कम pay किया यह discount किस पे दिया गया है यह discount है किस पे 10,000 पे कि 100 रुपे पे आप बोलो कि सर ये goods हमने पुरे के पुरे free दिये तो पुरा discount इसी को allocate होना अच्छी आप क्या normally जो 100 रुपे के उसको goods दे रहे हो जैसे कि suppose करो 100 रुपे के socks लेगे चला गया याने normally भी आप ये socks free देते रहते हो कि सोच के देखो कि अगर वो 100 रुपे के socks आप free देते रहते हो नहीं देते ना भई पैसे लेते हो तो कैसे बोला जा सकता है कि नहीं पूरा discount उसी का है वो तो discount सोच के लेके गया कि यहाँ चलो ठीक है future में में कुछ ना उत्तों मिली रहा है बराबर है वो random product है वो कोई भी product ले सकता है हो सकता है वो jeans लेके चले जाए इसमें 100 रुपे का आप उसको discount देते होगे logic समझ में आ रहा है तो 10,000 रुपे में जो 100 रुपे उसने free दिया आप यह नहीं बोल सकते कि पूरा का पूरा discount उसी का है हमको नहीं पता तो क्या किया जाता है यह standard बोलता है कि आपने ना क्या करना चाहिए आपने इस discount को दोनों में allocate कर देना चाहिए यानि यह discount जब आपको पता ही नहीं है कि किस से related है 10,000 से related है कि 100 से related अगर पता होता है तो बात अलगे पता ही नहीं है तो standard बोलता है देखो ये discount logical नहीं है कि ये बोलते ना कि वो पूरा 100 रुपए के उपर ही allocate करते हैं आप दोनों में allocate कर दीजिए proportionate allocate कर दीजिए तो ये दोनों में proportionate allocate कैसे होगा proportion क्या होगा 10,000 is 200 10,000 is 200 ये मैं क्या लिखूँँगा 100 divided by 10,100 into 10,000 99 रुपीज लिख देता हूँ मैं यहापे 100 का discount 10,000 divided by 10,100 99 रुपीज का discount allocate होगा अपने goods को और एक रुपए का discount allocate होगा future के voucher को याने की 10,000 minus 99 9901 जो goods वो आज लेके जा रहा है और 99 वो goods वो future में लेके जाए है समझ मैं है आप लोगों को ऐसे revenue का recognition होता है ये concept होता है revenue recognition का अब कैसे revenue recognize करेंगे इन दोनों से related ये आप लोगों को समझना पड़ेगा इन दोनों से related revenue के लिए क्योंकि ये goods तो future में ले जाएगा आज तो लेके नहीं जा रहा है तो आज हम लिखते है cash 10,000 to revenue जो goods वो आज लेके चला गया 9,901 to customer liability 99 rupees customer liability जब वो future में goods लेके चले जाएगा जब वो future में goods ले जाएगा तो आप सिर्फ customer liability को debit करके revenue में transfer कर देंगे 99 इससे related जो आपके cost of goods sold है वो भी तो transfer होंगे as expenses बराबर है यानि cost of goods sold सपोस कीज़े ये जो 10,000 के goods है इनकी cost 8,000 है तो 8,000 to inventory ठीक है inventory में से transfer हो जाएंगे और future में suppose कीज़े 80 रुपे के socks है तो आप cost of goods sold to inventory उस दिन 80 रुपे transfer कर देंगे तो इस तरह से होता है revenue का recognition पहली ये basic बात अब आप लोगों को यहां तक कि समझ में आई होगी किस तरह से revenue recognize करते है reward points की revenue future में और जो आज goods जा रहे है उसकी revenue आज हो ठीक है basic concept sir ये सब तो ठीक है ये बताइए कि अगर वो future में इन points को exercise किया ही नहीं तो क्या किया ही नहीं उस नहीं exercise ही नहीं किया उस 100 रुपय का voucher तो था ऐसे कई लोग रहते हैं जैसे मैं कुद मेरी बात करता हूं मेरे पास ऐसे central क कई सारे points आते हैं कभी ध्यानी नहीं दिया आज तक है कि हां वो central के points किते पड़े, card में क्या पड़े हो पड़े-पड़े expire भी हो जाते हैं उन्हों के messages आते रहते हैं फिर कभी तो भी एक बार अगली बार shopping के ले जाते हैं तो बोलता है sir वो points expire हो गए आपके तो हम जैसे एसे कई सारे लोग रहते हैं जिनको ध्यान मीं नहीं रहता है चले गए points waste हो गए तो क्या गरना चाहिए इस point पर अगर वो waste हो गए expire हो गए तो फिर यह customer liability का क्या होगा revenue में तो transfer होगा क्योंकि revenue तो आपको होगा आप expire भी होगा आप ऐसे भी मिल गए लोटाना भी नहीं है risk and reward पूरी तरीके से खतम बरबर है न आप तो जो हुआ आपका ही होगा सबने वारा customer आप पूछ claim ही नहीं कर सकता ऐसे में भी revenue को recognize तो करना ही पड़ेगा ना simple कहा नहीं है revenue को तो recognize करेंगे इस point पे भी revenue recognize की जाएगी इस point पे भी revenue को recognize किया जाएगा SI बस ये एक entry नहीं होगी ऐसे को entry pass नहीं होगी खतम ठीक है चलिए sir ये भी सही है मतलब अगर customer नहीं भी लेता है तो भी irrespective of the fact हमको revenue को तो recognize करना है sir जब पहली बार sale हुआ था पहली बार तभी expected नहीं था कि customer उन goods को uncash करेगा वो future में आएगा ही नहीं reward points को लेने के लिए जैसे बहुत बार होता है नो 500 रुपय का voucher देते हो 2000 रुपय की खरीदी करोगे तो ये 500 का voucher use कर लेना पर minimum 2000 की खरीदी करना पड़ेगा lifestyle देता है I think तो यार कौन यूज करेगा ऐसे ही कभी ना कभी sale आजाएगा तब अपन खरीद लेंगे कौन वो discount voucher को यूज करेगा बुदता है समझ रहे हैं उनको भी पता है कि ये voucher use ही नहीं होने वाले है probably नहीं है past experience से हम लोगो समझ में आ रहा है past records हमने चेक की कोई आता ही नहीं ये इन voucher को exercise से तो क्या होगा तो क्या होगा तो भी क्या है customer liability बनना चीए standard बोलता है ने तब तो आप पूरा का पूरा 10,000 का revenue ही recognize कर लिए ठीक है अच्छा मतला अगर expected नहीं है तो फिर revenue को recognize कर लेना चीए पूरा का पूरा आपके बोलने पर थोड़ी मानें यहां नहीं आएगा customer हम बोलने पर थोड़ी मानते हैं हम auditors है हम check करेंगे past records है तो हम लोग आपको revenue recognize करने देंगे पूरा अगर past record नहीं है तो फिर तो हम customer liability बनाएंगे future में revenue recognize कर लेना sir हमने नहीं बनाया past experience के एसापचा हमने provision नहीं बनाया आगया customer sir लेने के लिए अब क्या करेंगे आगया customer लेने के लिए तो आपको tension क्या है revenue तो recognize हो गई बस early recognition हो गया इसको बोलते है change in estimate revenue recognize हो चुकी है अब tension लेने वाली कोई बात नहीं है इस पे दिमाग मतलगा न ठीक ह जरूर आएगा cost of goods sold जरूर आएगा तो देख यह हम आपके सामने 4 cases discuss कर रहे है पहला case basic case आज आपने goods बेचे voucher दिया voucher future में uncash होगा voucher से related proportionate amount customer liability में डाल दीजे future में जब customer goods लेने आएगा तब revenue recognize कर देना case हो उससे related cost भी recognize कर देना है अगर case 2 future में वो आता ही नहीं है recognize नहीं होगा case 3 आपको आज ही नहीं लग रहा based on past experience की customer आएगा future में goods लेने के लिए आप 100% revenue recognize कर दीजे 10,000 रुपे की कोई दिक्कत ही नहीं है case 4 हमको तो नहीं लग रहा तो आएगा पर हो आ गया तो क्या करेंगे यह revenue recognition नहीं होगा क्योंकि पहली हो चुका है revenue recognition नहीं नहीं होगा ना financial year भी तो अलग-अलग हो सकते हैं हो सकते हैं वह चेंज इन estimates कोई बहुत बड़ी बात नहीं हो अच्छा सर ऐसा सिर्फ एक customer थोड़ी होगा ऐसे तो कई सारे customers होगे कुछ customers के लिए हमको लगता होगा कि यहां वो आएंगे in cash करने कुछ customers के लिए लगता हो अब हमको लगता है इनमें से 600 points ज़रूर in cash होगे यानि customer आएंगे future में बस इफ 600 points के लाएंगे यह past experience बता रहे कि 60% customers आते हैं 60% customers ठीक है तो फिर आज आप जब proportion बाट रहे हैं तो एक लाक और 600 इसी मैं बाटो ना एक लाक और 600 यही ratio मैं बाट दो पैसे मिले एक लाक बा पोशनेट एक लाक डिवाइड़ बाट एक लाक 600 इंटू 600 600 points का deduction 596 ठीक है और 4 रूपय यानि आज immediate revenue recognize होगी 1,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 ये base है जिसके उपर question पूछा गया एक जान में ठीक है और ये base पे ये वाले जो estimates है ये भी तो change हो सकते हैं अब आप बोलोगे साथ 600 की जगे 400 इंट इंट काश हुए तो भी revenue पूरा recognize करता है 600 की जगे 800 points के customer ने goods लेके चले गया तो भी revenue 596 ही recognize होगी either case 596 होगी sir ये सारे points एक ही दन तो in cash नहीं होते हैं थोड़े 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 करके होते हैं तो जितने जितने होंगे उतनी उतनी revenue recognize होती ही चले जाएगी आप समझ रहे है main मुद्धा ये है इस तरह से revenue recognition का पुरा का पूरा concept काम करता है ठीक अब हम ये main hunting का question देखते हैं और इसक है क्या बोला है same चीज़ है same concept है KK Limited एक departmental store चला रहे हैं जिसमें 10 points मिलते हैं for every purchase of 500 हर 500 के purchase पे 10 points मिले हैं ठीक है जो discount कर सकता है customer further shopping with same merchant same merchant से ये goods को future में मतलब central mall में आपको points मिले central में आप future में आए आप discount in cash कर लीज़े अब इनका कहना है unutilized point laps हो जाएंगे 2 साल में और इन्होंने एक point और डाल दिया trick में कि हर point की value ना 50 पैसा है यानि आप ये समझे कि आप 500 की खरीदी करना है 10 points मिले 500 की खरीदी करना है 10 points मिले हर point की value 50 पैसा है यानि rupees में अगर मैं worth बोलू तो 10 point into 0.5 पांच रुपे के goods आपको हर 500 रुपे के बदले में free मिलता है अब तक हमने जो भी example देखे हैं हर 1 point का 1 रुपे मतलब होता है पर यहां इनोंने बूला नी नी एक point का मतलब 50 पैसा होता है 50 पैसा है तो हम अब हमको क्या करना है अब हम लोग revenue recognition के लिए यहां पे 5 रुपीज लेंगे हर 500 के बदले 5 रुपे ठीक है चलो during the year 17-18 entity ने award किये 1 crore points अब आप सोचो 1 crore तो points अवार्ड हो है हर point की value 50 पैसा यहांने 50 रुपे का benefit customer को बराबर है यहांने अगर मैं customer को benefit बोलूँ तो benefit customer को 1 crore points यहांने 100 रुपे इंटो 0.5 50 रुपीज है अब यह समझ यह कि इतना अगर आप benefit दे रहे हैं तो sale कितना हुआ होगा यह तो benefit है sale कितना हुआ होगा 5 रुपे का benefit देते हैं 500 के पर 500 के उपर 5 का benefit देते हैं तो आपने 50 लाग का benefit दे रहे वो इस calculation कर लेता है 500 का benefit देते हैं और 5 रुपे के उपर तो 50,000,000 पर किता का sale हुआ होगा 5,000,000 5,000,000 का sale हुआ होगा समझ गया ये clear हुआ होगा कि अपन ने उसको 1,000,000 पॉइंट दिये 100,000,000,000 पॉइंट 100,000,000 पॉइंट हर कोईंट का मतलब होता है 50,000,000 यानि 50 lakh रुपीज के goods customer लेके जा सकता है 50 lakh के goods ले जाने के लिए customer ने shopping किते की की होगी हम तो 5 रुपे का benefit दे रहे थे हैं 500 रुपे की sale पे तो reverse calculation कि अगर 50 lakh का benefit दे दिया तो sale किते का हुआ होगा ठीक, चलो Points of various customers of which 18 lakh points remained undiscounted 18 lakh points अभी तक के utilize नहीं हुए है 18 lakh points अभी तक के utilize नहीं हुए और management expect कर रहा है 80% will be discounted in future 80% will be discounted in future of which normally 60 to 70% हा redeemed in next year अब 2 साल का period दे रहे हो आप तो ठीक है, यह first is यह year 1 यह year 2, आप तो 2 साल देते हो ना, लिखा हुआ है clearly कि 2 साल तक के customer in goods को use कर सकता है बरबर अब आपने इस point पे 100 lakh points दिए बरबर इस में से अपने को पता है 82 lakh points यहीं पे use हो गए 82 lakh point यूज हो गए दिखा है clearly expected है कि इन 2 सालों में 80% point utilize हो जाएंगे ठीक है कौन से 80% बचेवे 18 lakh के बचेवे 18 lakh के 80% utilize हो जाएंगे 14.4 lakhs यहने बाकी के utilize होंगे ही नहीं यह बोल रहे है 80% utilize हो जाएंगे 80% किसके 80% वो पूरे 100 lakh का नहीं बोल रहे है क्योंकि 100 में से 82 तो utilize होई चुके हैं तो उसका तो 80% होने का scope ही नहीं है अपन बोल रहे हैं जो बचेवे हैं undiscounted amounts points है undiscounted points है वो undiscounted point में से 80% दो साल में use हो जाएंगे आने 14.4 तो 3.6 का क्या यह 3.6 lakh का क्या यह utilize होंगे ही नहीं यह lapse हो जाएंगे यह अपना expectation है तो अगर यह आपका expectation है lapse हो जाएंगे तो इसकी revenue आज ही recognize कर लेंच है इसका attention ले नहीं नहीं है ठीक है चलो अब management expect कर रहा है 80% discount होंगे जिसमें से 62-70% तो year 1 में हो जाएंगे यानि अगर मैं average 60% भी बोलूँ तो roughly 10.8 lakh points utilize हो जाएंगे year 1 में और 14.4 से अगर मैं compare करूँ तो 3.6 lakh points utilize हो जाएंगे उसके next year में roughly अपना estimate है कि इस तरह से points utilize हो जाएंगे I hope यहाँ तक की clear है ठीक है समझ में आया होगा चलो अब ना थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं जैसा कि हमको पता है कि sale हुआ है 5000 lakhs का और हम जो benefit दे रहे हैं वो 50 lakh का दे रहे है याने customer को 5050 का benefit मिल रहा है पर customer ने pay तो 5000 ही किया है तो अब थोड़ा सा proportionately बाट लेते हैं इसको पहले पहले एक बार का तो बाट लेते हैं बाद में दिमाग लगाएंगे कि वो 80% बगेर का क्या तो 5050 sorry 5000 divided by 5050 इंटू 50 49.5 और 0.5 4950.5 और 49.5 इस तरह से revenue का recognition होना चीए तीक है मैं थोड़ा round off कर रहा हूँ institute ने round off नहीं किया है पूरा का पूरा figure दिखा है 5000 lakh का अपन थोड़ा round off करके देख रहे है तीक है concept समझ रहे हैं आपन तो इसलिए भी बहुत बड़े figures mathematical calculations की बात नहीं कर रहा आपने चलो तो होना क्या चीए आज cash debit 5000 lakh हम revenue recognize कर लेंगे 4950 की और customer liability में पढ़ा रहेगा 49.5 ठीक है I hope यहाँ तक क्या आप लोगों को समझ गे question के दो part है आपका ये 80% expectation कब का था साल भर sale हुआ है समझ रहे हैं जब साल भर sale हो रहा है तब अपन दिमाग नहीं लगा रहा है कि साल भर sale हुआ है तो हाँ ठीक है अभी देखते हैं कि इस साल कितने customers आके वापस इसी साल में redeem कर लेंगे points को देख लेते हैं आपन ठीक है subsequently change हो रहे है पहले दिन जब sale हुआ जब मैं ये revenue recognize कर रहा था तब का ये 80% का expectation नहीं था आप past experience को समझे past experience क्या बोला हुआ है there's a difference between two accounting treatments एक accounting treatment ये है कि 50 का 80% ही expected है कि utilize होगा तो revenue recognition का base ही बदल गया question ने क्या बोला कि देखो भाई कुछ customers ना इसी साल आ जाते हैं अब इतना detail में उन्हों ऐसी writing थोड़ी है कि कुछ तम question बहुत बढ़ा सारा लिखेंगे ये समझ में आता है कि कुछ customers ना अभी आ जाएंगे ठीक है तो मतलब customer इस साल कुछ goods लेके चले जाएंगे जैसे 82 lakh के redeem करके चले गए points उसके बाद हम देखते हैं कि हाँ भाई अब इतने points रहे गए इसमें से कितने exercise होते हैं रफ्ली past experiences about balance points same year में कितने customers आ जाता है यह थोड़ा सा unpredictable है या फिर अगर होगा भी तो question ने हो data नहीं दिया तो when you are waiting for the whole year मैं यह उपर में उससे 80% multiply नहीं कर सकता क्योंकि 80% is not for complete point it is only for remaining outstanding point remaining outstanding point तो year end पर ही पता चलेगा जब तक year end नहीं होगा तब तक outstanding point नहीं पता चलेगा आप बोलोगे sir question में सब पता है अरी question है question तो आपको पूरा data देगा न कि भी साल भर में इतने point utilize हुए है अब remaining year में ही है आप timeline के वाइस चलेए पहले sale हुआ उस दिन नहीं पता था कि कितने point utilize होंगे फिर साल के end में पता चला हाँ बही 82 lakh point utilize हो गए अटरा लाग बचे है अब past experience देख रहा है past experience बता रहे कि हाँ इसमें से 80% future में utilize हो जाएंगे 60-70% next year बचे वे उसके next year तो ये base होता है ठीक है अब इसमें से अपने को पता है 82 lakh points utilize हो गए है तो 82 lakh points की revenue recognize कर लेना चाहे पर अब एक concept समझें यहाँ पर this is not the trend जो मैंने आपको बता है अब यहाँ पर क्या होगा हम यह समझेंगे ठीक है क्योंकि time period expire नहीं हुआ है इसलिए points utilized पहले तो कितने points utilize हो गए तो points utilized हो गए थे 82 lakh अब हम देखेंगे further expected points further expected points तो further expected points है 18 lakh का 80% 14.4 lakhs यहने सब मिलाके 96.4 lakh points expected है कि over the period total utilize होने वाल है 96.4 lakh points तो अब revenue recognition कैसे होगा यह समझेंगे हम यह नहीं बोलेंगे कि 82 lakh और जो laps होगे वो उनके पूरे के पूरे points आपको revenue recognize करना है ऐसा अब पूरा का पूरा नहीं करेंगे अपन revenue recognition कैसे करेंगे अब अपन बोलेंगे देखो यह जो 49.5 lakh है क्योंकि यह हमने customer liability में डाल दिया था इसलिए यह 96.4 lakh points से related है जिसमें से 82 lakh points utilize हो गए इसकी revenue recognize कर लिए आप समझ रहे हैं subsequent recognition का एक concept एक trend हम change कर रहे हैं हम ऐसा नहीं बोल रहे है student क्या गलती करता है आप यह समझ यह मैं red pen में बताता हूँ student क्या गलती करता है student बोलता है 82 utilize हो गए 3.6 lakh point utilize नहीं होंगे divided by 100 इतनी revenue recognize कर लो नहीं बाबा there is a change in estimates जब estimate बदलते हैं तो prospective accounting होती है prospective accounting कैसे होती है हम यह base को बदलते है base has been changed to 96.4 lakh KT 2 lakh utilize हो गए और 14.4 और expected है to be utilized याने हमने customer liability में जो amount रखा है customer liability में उसको इस proportion में बढ़ना है पुराना proportion बोल जाए यह prospective accounting अगर आप 100 लग रहे हैं तो आप तो subsequently वोई base लेके चल रहे हैं बेस change करना पड़ेगा estimate change यह होता है तो 96.4 lakh अब total expected points है जिसमें से 82 lakh point utilize हो चुके हैं इत्ती proportionate revenue आप recognize कर लीजे समझ गए तो 49.5 into 82 divided by 96.4 होता है 42.1 ठीक है 42.1 तो अब मैं क्या करूंगा customer liability debit to revenue 42.1 lakh इत्ती revenue को recognize कर लूँगा ठीक है देखिए अपना how should it be done for 10 lakh रुपीज अब 10 lakh चोड़ो अपनने पूरे 5000 lakh के लिए कर दिया तो पहला question तो आप लोग खुदी attempt कर लेंगे बड़ी बात नहीं है how should redemption be recorded in 1718 requested due to present sale of goods and redemption as independent transaction sale 5000 lakh उनने बताया भी है अपने को जरूद भी नहीं थिया अपने उसके बिना ही कर लिया तो पहली entry मैंने बता दिया how much deferred revenue should be recognized in 1718 because estimation है कि only 80% will be utilized ये भी हमने बता दिया अब next year जा रहे है 1819 60% of outstanding points were discounted ठीक है अच्छा इसमें ना finance element नहीं आएगा कि 2 साल बात utilize हो रहा है तो चलो इसमें finance component भी लेलो नहीं इसमें नहीं आएगा हो सब चीज है ठीक है तो अब अपने जो outstanding points है पहले मैं यहाँ पर वो लिख देता हूं 49.5 माइनस 42.1 हो गया 7.4 lakhs ठीक है इतना बचा हुआ है अब अपन क्या गरेंगे points utilized अब अपन next year पे आ चुक है 1819 60% of outstanding points outstanding 18 लाग थे 14.4 नहीं बोलू माँआ outstanding 18 लाग थे 18 लाग के 60% point utilized हो गया 10.8 lakh बराबर balance 40% outstanding still remained outstanding how much of revenue should be recognized अब इन्होंने ऐसा थोड़ी बोला है कि estimates हमारे change हो रहे है ठीक है future utilization change नहीं हुआ है expectation तो मेरे साबसे total तो अब भी 14.4 ही रहेगा याने 3.6 lakh points future में utilize होंगे यह अपना estimate है अभी अपने estimates बदले नहीं थीक है अभी अपने estimates नहीं बदले तो यह जो 7.4 lakh बचे है 14.4 जिसमें से 10.8 lakh points utilize हो गए इस proportion में अपन revenue recognize कर लेंगे 5.55 lakhs इतना revenue और recognize कर लेंगे customer liability debit to revenue 5.55 lakhs अब इसके बाद और कितना बचा? इसके बाद बचा 1.85 lakhs ठीक है इसके बाद बचा 1.85 lakhs यह revenue इसके next year recognize कर लेंगे irrespective of the fact यह revenue यह point utilize हो next year lapse हो जाएगा न यह utilize हुए यह नई हुए इससे जादा हो गए doesn't matter पूरी revenue recognize कर लेंगे how much revenue 19.20? 3 lakh points was utilized अपन तो 3.6 lakh ही expect कर रहे थे 3 lakh point utilize हो गए doesn't matter बचा 1.85 lakhs हुए हम तो पूरी की पूरी revenue recognize कर लेंगे आईए हमारे इस answer को match करते हैं final answer के साथ fourth वाला तो 10 lakh 10 points 500 रुपए वो सब उन्होंने बता दिये यह उन्होंने 10 lakh का बता है तो मैंने आपका पहला वाला तो solve कराया ही नहीं था 5000 lakh का sale 4950 और 4950 customer liability में पढ़ा रहेगा फिर उसके बाद में 18 lakh का 80% 1440 expected to be recognized total अभी तक के recognized total हो जाएंगे 9640 हमने भी यह total लिया था 82 lakh divided by यह हो जाता है कुछ 42.11 अपना कितना आया था अपने 42.1 लिखा था 42.11 उन्होंने पूरा figure लिये ठीक है फिर next year revenue to be recognized revenue to be deferred 7.39 तो अपना revenue deferred यह 7.4 फिर next year यह जो 10.8 थे तो दोनों मिलाके 92.8 lakh हो गए out of 96.4 answer same ही आएगा बदले का नहीं minus what is recognized हाँ अगर यहाँ पर estimates बदले होते यह सही तरीका actually estimates बदले होते तो denominator बदलना पड़ता था ना इसी लिए इसी लिए उन्होंने ऐसा किया है चलिए फिर इसके बाद इसके next year हम बचा हुआ पुरा का पुरा revenue recognize कर देंगे irrespective of the fact कि last year की points कितने है ठीक है पुरा का पुरा revenue recognize करना है irrespective of the points redeem doesn't matter किते point redeem होई योगि ultimate year lapse हो गया ठीक है I hope concept clear हुआ होगा समझ में आया होगा तो अगर पुरा का पुरा concept समझ में आया है वीडियो को like ज़रूर कीचेगा आप लोगों को जो भी doubts है ठीक है नहीं समझ में आया कोई बात तो 8600364185 यह number का आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं नीचे वीडियो के आप comment भी कर सकते हैं कि sir यह यह doubt है यह वला point नहीं समझ में आया है आपने कैसे calculation बताया है अपन ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे future में और कौन-कौन से इसके वीडियो बनाने हैं यह मुझे बता दीचेगा मेरे अभी coming two videos जो की मैंने प्लान करके रखे हैं आप तक के एक तो है participatory preferences ठीक है जो की Indian accounting standard 33 से related है दूसरा वाला हमारा है इससे related financial guarantee ठीक है जो concept Indian accounting standard 109 के अंदर में दिया हुआ है कि किस तरह से उसका revenue recognition होता है financial guarantee का revenue recognition बोल रहा हूँ मैं expense की भी accounting होती है इसमें दोनों दो तरफा बात की गई है वहाँ पे ठीक है और इसके अलावा impairment of goodwill जो की Indian accounting standard 36 भी deal करता है और 110 consolidation भी deal करता है ठीक है कि impairment of goodwill की accounting किस तरह से होती है coming days में आप लोगों को ये भी videos मिलेंगे ठीक है तो channel को ज़रू subscribe कीज़े ताकि आप लोगों को इसके notification आते रहे कि यही videos upload हो गया है आप लोग देख सकते हैं अपन पूरा month regular basis पर ऐसे videos डालते रहेंगे ताकि आप लोगों का कोई time waste ना हो हर रोज के videos तयार रहेंगे ठीक चलिए thank you and all the best